Hello dear students, I am Jitendra sir and now we will see the first poem of 5th standard that is Ice Cream Man NCRAT 5th text book is the first poem is Ice Cream Man So we have to read it and enjoy it and I will explain it to you with the children So let's see what is in this poem In this poem is our Ice Cream Man And you can see here as well as your children So what is in this poem we will see here So let's start What is cold, sweet and creamy and wonderful to eat What is cold, sweet, creamy and wonderful to eat So everyone has a favorite, what is our ice cream Poet is our Rachel Field Yes dear students Who is Rachel Field We will read and understand When summer is in the city and brick blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down the street So dear students, first stanza To look at his old cars, he sees that he can see the same way He is told that if the oil takes too much No, no, the ice cream man with his little cart The ice cream man with his little cart आता है सडकों पर तो यह हो गई फर्स टेंजा का explanation बहुत easy है गर्मियों के दिन में सहरों में जब बहुत तेज गर्मी होती है उस समय अपनी छोटी सी काड़ी लेकर के आइस क्रीम मैं सडकों पर आता है beneath his round umbrella oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white अब second stanza में क्या कह रहा है beneath his round umbrella beneath मतलब के नीचे his round umbrella उसके जो round umbrella होता है जो उसके काड़ी लगा होता है उसके नीचे oh what a joyful sight oh कितना अच्छा ये द्रिश्य है sight मतलब द्रिश्य जो हम देखते हैं to see him fill the cones with mounds यह देखना उसे जो वो cone के अंदर आपने देखा होगा यह आपका cone है इस cone के अंदर जब वो जो mounds होते हैं या फिर जो creamy होती है cream उसे जब भर रहा होता उसे देखना कितना अच्छा लगता है off cooling brown and white जो थंड़ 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 ब्राउन कलर का यह शहरों में तब ice cream man अपनी छोटी सी गाड़ी को लेकर के आता है सड़कों पर और अपने umbrella के नीचे उसे हम जब देखते हैं cone को भरते हो तो कितना अच्छा दृष्य दिखता है क्योंकि वो cone में creamy type का white and brown color का जो mounds भर रहा होता है नाव सी थर्ड स्टेंजा वैनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉवेरी और चिली तिंग्स तू ड्रिंग फ्रॉम बाटल्स फूल अफ फ्रोट्जी, फिज ग्रेन, ओरेंज, वाइट और पींड तो यह थी है हमारी थर्ड स्टेंजा थर्ड स्टेंजा में क्या कह रहा है कि वैनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉवेरी तो डियर स्ट्रॉएंट्स आप जब भी आइस्क्रीम लेते हो तो अलग-अलग फ्लेवर लेते हो ना तो उन्हीं सब फ्लेवर्स का नाम लिया गया है यहां पे और बताया जा रहा है कि यह जो भी फ्लेवर है और कुछ चीली थिंग्स है चीली मतब थंडी-थंडी पीने में तो ड्रिंग फ्रॉम बॉटल्स फुल अफ फ्रॉस्टी फीज पूरा बॉटल जो भरा हुआ है फ्रॉस्टी फीज से जो कि काफी स्वीट लगते हैं वो भी उसके पास रख्य हुई है नाओ दे फॉर्थ स्टैंजा तो दियर स्टुडेंट्स यहां पे वो क्या कह रहे हैं पोयट जो कि हमारे राचल फिल्ड है वो यह कह रहे हैं कि कि इस काट माइट भी फ्लावर बैड उसका जो काट उसकी जो गाड़ी है वो ऐसा लग रहा है जैसे कि फ्लावर बैड है मतलब फूलों का कहते है न कि बगीचा टाइप में छोटा सा उसमें साब फूल्स वेगरा सब कुछ रखा हुआ है ऐसा ऑफ रॉजेज एंड स्वीट पीज गुलाब का और स्वीट पीज का वो क्या है एक बैड है दवेड चिल्रेन क्लस्टर्ड जिस तरीके से जो बच्चे क्लस्टर होना मतलब उसको जुन्ड में इकठा होना उसको राउंड करके रखा है ऐस थीक ऐस हनी बीज ऐसे उन्होंने उसको गेर करके रखा हुआ है जैसे हनी बीज हनी बीज मतलब मदो मख्या आपने देखा नहां पर पूल वेगरा होते है या फिर मिठी चीजे होती हैं वहाँ पर मदो मख्या किस तरीके से आ जाती है तो ऐसे ही कंपेर किया है रैचल फिल्ड ने उस आइसक्रिम में की कार्ट को एक फ्लावर बेट की तरह है और बच्चे कैसे हनी बीज की तरह उसे पूरा का पूरा का कर लेते हैं घेर लेते है तो dear students यह थे हमारे इस poem की explanation I hope आपको यह अच्छे तरीके समझ में आया है और इसी वीडियो के description में हमने हमारे telegram channel का भी link दिया हुआ है जिसे आप join करके यह PDF भी download कर लेंगे और आने वाले जो भी question and answer के PDF notes होंगे वो भी आपको महाँ पर easily मिल जाएंगे तो आप वो भी subscribe कर लीजिए और हमारा यह channel भी subscribe कर लीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में friends में relatives में जो भी बच्चे पढ़ रहे हों उनको यह video share कीजिए तो dear students हम next video में मिलेंगे नए explanation के साथ तब तक के लिए goodbye and take care